Samsung Galaxy S twenty one F E का मैंने क्विक रिव्यू शेयर किया था तीन चार दिन यूज़ करने के बाद, आज से ठीक नौ दिनों पहले, यानी टोटल बारह दिन हो गए। I am sure आपने यूट्यूब पे बहुत सारा रिव्यूज देखा होगा इस फोन का एंड कमेंट्स भी पढ़ा होगा यूजर्स का। मैंने भी देखा है एंड पढ़ा है, मिक्स्ड ओपिनियन है इस फोन के बारे में सबका। कुछ लोगों का कहना है battery drain issue है, heating issue है एंड कुछ यूजर्स का कहना है नहीं। मैंने अपने क्विक रिव्यू में यानी लास्ट वीडियो में कहा था कि फ़ोन मुझे ओवरऑल बहुत अच्छा लगा, display, camera, performance, speaker and battery life average है और Heating होता है फ़ोन में। बट क्या सच में heating issue है एंड बैटरी लाइफ पुअर है? चलिए बारह तेरह दिन फोन यूज करने के बाद आज मैं कुछ इंटरेस्टिंग डेटा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। देखो, जो टेक यूट्यूबर्स है ना, वो बहुत सारे फोन हर हफ्ते अनबॉक्स करते हैं, फिर उन्हें सेटअप करना पड़ता है। मैं भी हर महीने कुछ ना कुछ फोन अनबॉक्स कर लेता हूँ and S twenty one F E को जब आप पहली बार अनबॉक्स करके सेटअप करोगे ना, तो बहुत सारे आपको ऐप्स एंड गेम्स इंस्टॉल करना पड़ेगा एंड आप नोटिस करोगे फोन थोड़ा ज्यादा गर्म होता है दूसरे फोन के मुकाबले। तो Heating को लेकर वहीं से आपका पहला इंप्रेशन बन जाता है कि हो सकता है फोन में heating issue है। कोई भी फोन हो, मैं गेमिंग के टाइम पे कवर निकाल देता हूँ एंड दूसरे फोन के मुकाबले ये थोड़ा ज्यादा गर्म फील होता है गेमिंग के टाइम पे। मैं इस फोन का बी रोल शूट कर रहा था, साथ में कुछ कैमरे का सैंपल ले रहा था आउटडोर में विदाउट कवर, वो भी डायरेक्ट सनलाइट के नीचे। मेरे पास चार फोन थे, आईफोन था, नथिंग फोन था, Samsung S twenty one F E था, एक और फोन था एंड चारों में सबसे ज्यादा हीट मैंने फील किया S twenty one F E में। आप जब भी फोन यूज करते हो, गेमिंग करोगे या फिर हेवी टास्क, तो उस वक्त आपको फोन थोड़ा ज्यादा गर्म फील होगा। कैमरे का जो एरिया है यानी टॉप वाला एरिया और फ्रेम वाला एरिया। गाइस, पिछले बारह तेरह दिनों से मैं ये स्मार्टफोन यूज कर रहा हूँ, साथ में एक और smartphone as a daily driver है। आज मैं आप लोगों के साथ कुछ इंटरेस्टिंग डेटा शेयर करूंगा जिससे आपके मन में जो भी डाउट्स है ना वो दूर हो जाएंगे Heating एंड बैटरी लाइफ को लेकर। रूम में मेरे फैन चल रहा है एंड फोन का जो बॉडी टेम्परेचर है अभी थर्टी थ्री डिग्री के आसपास है। मैं सबसे पहले तीस मिनट बी जी एम आई खेलूंगा स्मूथ एक्सट्रीम सेटिंग्स पे। देखो, मैं कोई गेमर नहीं हूँ और ना ही ये फोन गेमर्स के लिए बना है। अगर आपको गेमिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए तो तीस पैंतीस हजार में इससे बेटर गेमिंग के लिए स्मार्टफोन मिल सकता है। But day to day performance की अगर बात करूँ तो आपको ऑलमोस्ट एकदम फ्लैगशिप लेवल का एक्सपीरियंस होगा इस डिवाइस में। थोड़े से महंगे वाले सैमसंग स्मार्टफोन में वन you आई का ऑप्टिमाइजेशन बहुत सही रहता है। One of the best Android skin लगेगा आपको one U I four point one use करने के बाद।
Now तीस मिनट के गेमिंग के बाद अब हम फ़ोन का वापस से बॉडी टेम्परेचर नोट कर लेते हैं। तैंतीस डिग्री के आसपास था एंड अभी उनतालीस चालीस डिग्री दिख रहा है फ्रंट साइड पे एंड बैक साइड पे थोड़ा सा ज़्यादा चालीस इकतालीस डिग्री के आसपास। बट एक इंटरेस्टिंग बात आप लोगों को बताऊँ, फ़ोन का जो बॉडी टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो फ्रेम वाला एरिया, कैमरे वाला जो एरिया है ना, ये कुछ ज़्यादा गर्म फील हो रहा है। यानी फ़ोन जितना गर्म होता है उससे ज़्यादा ये फील होता है। अब चलिए दस मिनट के लिए हम फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड करके देखते हैं फ़ोन का बॉडी टेम्परेचर और कितना बढ़ता है। दस मिनट हो गया एंड सीरियसली फ़ोन का जो फ्रेम वाला एरिया है एंड जो कैमरे वाला बैक वाला एरिया है काफ़ी ज़्यादा गर्म फील हो रहा है एंड बॉडी टेम्परेचर आप देख सकते हो थोड़ा सा और बढ़ गया है, तैंतालीस डिग्री के आसपास दिख रहा है ये जो फ्रेम वाला एरिया ना यहाँ पे, एंड मिडल में भी तैंतालीस डिग्री के आसपास दिख रहा है। और कैमरा वाला एरिया पलट कर दिखाता हूँ आपको, पैंतालीस छियालीस डिग्री के आसपास चला गया। Now performance भी चेक कर लेते हैं Heating के साथ साथ एंड्रॉइड बेंचमार्क टेस्ट फिर से रन करके। Four lakh eighty five thousand के आसपास मोर और लेस स्कोर दिख रहा है, यानी पिछले स्कोर से ग्यारह हज़ार कम आया। एंड टेम्परेचर की बात करो तो फोन ने टेम्परेचर थोड़ा सा कंट्रोल कर लिया है, फ्रंट साइड पे एंड बैक साइड पे दोनों में टेम्परेचर थोड़ा सा कम दिख रहा है। ओके, अब थोड़ा और लोड डाल के देखते हैं पंद्रह मिनट का सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट करके परफॉर्मेंस भी चेक करेंगे और फिर से Heating भी। तो एक घंटे एक्सट्रीम टेस्ट पे फ़ोन का जो बॉडी टेम्परेचर है मैक्सिमम छियालीस डिग्री के आसपास दिखा है एंड अभी पंद्रह मिनट के सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट के बाद टेम्परेचर थोड़ा सा और नीचे आ गया, इकतालीस डिग्री के आसपास दिख रहा है फ्रंट साइड पे एंड बैक साइड पे तैंतालीस डिग्री, यानी जो टेम्परेचर है उसे कहीं ना कहीं फ़ोन कंट्रोल कर रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस में कमी नहीं दिख रही है, थ्रॉटलिंग नहीं हो रहा है। देख सकते हो परफॉर्मेंस बहुत सॉलिड है, बानवे परसेंट दिख रहा है performance. Now guys battery life साढ़े चार हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी फुल डे चल जाना चाहिए और साढ़े पाँच से छः घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाए, मेरा काम चल सकता है। तो फोन सेटअप करने के बाद जब मैंने फोन को यूज करना स्टार्ट किया, फुल चार्ज करने के बाद ये है मेरा डे वन का बैटरी हिस्ट्री। दस घंटे पहले मैंने फोन को फुल चार्ज किया था, साढ़े चार घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिला, सेवनटीन परसेंट बैटरी बचा है अभी। दो घंटे और मुश्किल से मैं खींच सकता हूँ फोन को, तीस मिनट के आसपास और स्क्रीन ऑन टाइम मिल सकता है। और ये डेटा मैंने सेकंड टाइम लिया था, साढ़े सत्रह घंटे पहले मैंने फोन को फुल चार्ज किया था, साढ़े चार घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिला और पाँच परसेंट, केवल पाँच परसेंट बैटरी बचा है। फिर मैंने फोन का क्विक रिव्यू किया, अपना एक्सपीरियंस बताया आप लोगों के साथ एंड फिर चार पाँच दिन बिंदास फोन को यूज़ किया बिना बैटरी के बारे में कोई टेंशन लेकर। फिर मुझे धीरे धीरे बैटरी लाइफ में इंप्रूवमेंट दिखना स्टार्ट हुआ। पेश है मेरे सेकेंड लास्ट डे का बैटरी डेटा। सबसे अच्छी बात यह है फुल डे मैंने निकाल लिया है ऑलमोस्ट एंड पाँच घंटे सैंतालीस मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम मिल चुका है, दो परसेंट बैटरी बचा है जिससे अभी मुझे कोई मतलब नहीं क्योंकि मेरा टारगेट पूरा हो गया छह घंटे का। फोन कैसे यूज किया ये भी देख लो, एक घंटे सात मिनट यूट्यूब, बीजीएमआई चौंतीस मिनट, इंस्टा पैंतालीस मिनट, फेसबुक अड़तीस मिनट, फ्लिपकार्ट सोलह मिनट, कुछ ब्राउजिंग, कुछ फोन कॉल्स। Now ये है मेरे लास्ट डे का बैटरी डेटा। एक दिन एक घंटे चला लिया मैंने फोन को, पाँच परसेंट अभी भी बैटरी बचा है और छः घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मुझे मिल चुका है।
B G M I इकतालीस मिनट, यूट्यूब एक घंटे नौ मिनट, फ्लिपकार्ट पैंतीस minute, YouTube studio तैंतालीस minutes, Insta Facebook अट्ठारह मिनट, ब्राउजिंग, कुछ फ़ोन कॉल्स एंड व्हाट्सएप। पूरा दिन मैंने फ़ोन को वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ ही यूज़ किया। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरा ऑन था but tap to show and device को मैंने अपडेट कर लिया, यानी लेटेस्ट जो अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच आया, किसी तरह कोई भी बैटरी सेविंग मोड मैंने अप्लाई नहीं किया है एक मिनट के लिए भी। एंड नाइन्टी परसेंट टाइम मैंने डार्क मोड यूज़ किया और ये dark wallpaper. In short guys, phone गर्म होता है बट ओवर हीटिंग जैसा कोई इशू नहीं है। एंड अगर आप लोकेशन सर्विस, ब्लूटूथ, एन एफ सी वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हो तो उसे ऑफ कर देना। बैटरी लाइफ को थोड़ा इंप्रूव करने के लिए आप डार्क वॉलपेपर यूज़ कर सकते हो और हो सके तो डार्क थीम भी। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और फ्यूचर में ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you very much.